कास्टिंग गाउच का शिकार हो चुकी है प्राची देसाई बताया कि फिल्म में रोल के लिए कॉम्प्रोमाइज की शर्थ रखी गई छोटी से लेकर बड़े परदे तक प्राची देसाई ने अपनी एक्टिंग से लोगों के दिल में खास जगह बनाई है साल 2006 में टीवी सीरियल कसम से डेब्यू करने वाली प्राची देसाई ने साल 2008 में फरहान अक्तर के साथ फिल्म रॉक आउन से बॉलिवुड करिया की शुरुआत की थी इसके बाद उन्होंने तमाम फिल्मों में काम किया है साल 2015 के बाद एक्तरस बहुत कम प्रोजेक्ट में नजर आई है हाल ही में प्राची देसाई ने एक एंटेटेन्मन्ट पोर्टल से बॉलिवुड में कास्टिंग काउच पर बात की है और बताया है कि वो खुद भी इसका सामना कर चुकी है उन्होंने बताया कि एक बड़ी फिल्म करने के लिए उनको कॉंप्रोमाइज करने के लिए कहा गया प्राची देसाई ने बताया मुझे एक बहुत बड़ी फिल्म का ओफा आया था लेकिन जिसके लिए मुझे कॉंप्रोमाइज करने के लिए कहा गया जब मैंने इंकार कर दिया तो डाइरेक्टर ने मुझसे फिर संपर्क किया मैंने साफ कह दिया कि मुझे फिल्म नहीं करनी है प्राची देसाई ने महसूस किया है कि बॉलिवुड में व्रश्टाचार और नेपोटिसम भी है प्राची देशाई ने कहा है कि वह इस बात से खुश है और टीटी आ गया है क्योंकि बहुत से ओप्षन है और देखने के लिए बहुत कॉंटेंट है एक्तरस के पास आने वाले दो महीनों में दो दिल्चस्ट डिजिटल प्रोजेक्ट है प्राची देशाई ने Once Upon a Time in Mumbai, बोल बच्शन, अजहर, लाइफ पार्टनर और पुलिस किरी जैसी फिल्मों में किया है प्राची देशाई ने हाल ही में Silence, Can You Hear? नाम की फिल्म से वेब डेब्यू किया है Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries